2018 से उत्तर प्रदेश पुलिस में शामिल होकर प्रदेश की सेवा करने को आतो युवा अब तक इंतजार कर रहे हैं उनकी उम्र भी चली गई भरती का नौटिफिकेशन अब तक नहीं आया उन्हें आशा है कि उन्हें उम्र में चूट मिलेगी क्योंकि जो पिछले कुछ सालों में उन्होंने गवाया है वो वापस नहीं आ पाएगा सुबर शाम दोड लगाई दोड़ते दोड़ते उनके पैरों में छाले तक पड़ गए लेकिन अब तक कोई नौटिफिकेशन नहीं आया मुस्मन से योगी आदेतना से लगा रहे गुहार बोले योगी जी मेरी मदद कीजिए मेरी आज तूस में मत दीजी नमस्कार मेरा नाम प्राची तिवारी है और आप देखना शुरू कर चुकी हैं जेटी नियूस ओन लिट्रोग पिछले दो सब्ता से विभिन मीडिया रिपोर्ट्स में उत्तर प्रदेश पुलिस ने 52,000 से अधिक सिपाही पदों की भरतियों की अधिसूचना कभी भी जारी होने की संभावनाय जताई लेकिन ना तो यूपी आर पी अफ की तरफ से कोई नोटिफिकेशन जारी किया गया और ना ही मिशन रोजगार ट्विटर हैंडल से इससे संबंधि कोई नया अपडेट आया उत्तरप्रदेश पुलिस में 52,000 से अधिक सिपाही भरति के अधिसूचना का इंतिजार करते करते तयारी कर रहे हजारों यूआओं को सिर्फ निराशा हात लगी यूपी सरकार के मिशन रोजगार के अधिकारी ट्विटर हैंडल से 21 जून 2023 को अपडेट जारी किया गया था कि उत्तरप्रदेश पुर्ती पुलिस भरती एवं पुरुन्रती बोर्ट द्वारा 52,699 सिपाही भरति के अधिसूचना 15 जुलाई तक जारी की जाएगी हलाकि इस तारीक के निकलते हुए भी अब दो हपते से जादा का समय हो चुका है कई उमिद्वारों के पैरों में तो दोड़ते दोड़ते चाले तक निकलाएं है लेकिन पुलिस भरती की कोई सूचना नहीं आई अब ऐसे में इस भरती को लेकर किसी अधिकारिक सूचना के लिए उमिद्वारों को फिलहाल इंतजार ही करते रहना होगा ऐसे में सरकार को सरकाल इस पर निड़ा लेना होगा क्योंकि आगामी लोगसभाचुनाओं और विधान सभाचुनाओं को देखते हुए कहीं भरती ठंडे बढ़ से में न चली जाए फिलहाल पूरे मामले को लेकर योगिया अधितिनाद काफी सक्त और उमीद जताई जा रही है कि अगस्तमा में ही नोटिफिकेशन आ जाएगा जिन युवाओं की बाद जेटी नियूस कर रहा है वो सब मध्यमवर्गी परिवार से हैं और उमीद में उन्हें बहुत कुछ खोना भी पड़ा है एक पारदर्शी नौकरी का विश्वास होने पर ही युवा सिर्यम योगिया अधितिनाद से उनसे उमीद कर रही है बाबा पर उनको भरुसा है किन्तु देर ना हो ये उमीद जताए जा रही है इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें ताकि योगिया तक ये आवाज पहस सके ऐसी ही वीडियो के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को फेस्बुक पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूले